हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? तो आज के इस लेक्चर में हम लोग Thermodynamic पढ़ेंगे। Thermodynamic स्टार्ट करने के पहले welcome to our channel passion of chemistry. Now we will start thermodynamic. हालांकि थर्मोडायनेमिक्स को ऑलरेडी हम लोग स्टार्ट कर चुके हैं, लेकिन यहाँ पर आप लोगों ने देखा होगा कि हालांकि Thermodynamic को हम लोग ऑलरेडी स्टार्ट कर चुके हैं, आज हम लोग उसी के आगे कंटिन्यू करेंगे। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग लॉज शुरू करेंगे। क्या शुरू करेंगे बेटा? लॉज। तो बेसिकली थर्मोडायनेमिक्स है क्या, Thermodynamic किस तरीके से काम करता है, इस बात को समझने के लिए हम कुछ इनिशियल पॉइंट पर डिस्कशन कर लेते हैं। जैसे जब मैंने लेक्चर शुरू किया था तो उस केस में आपको बताया था कि Thermodynamic बेसिकली क्या होता है, है ना। तो थोड़े से अगर हम लोग Thermodynamic के इंट्रोडक्शन पार्ट की बात करते हैं तो Thermodynamic का रियल मतलब क्या होता है? थर्मोडायनेमिक्स का जो नेचुरल मतलब है, इसका मतलब है inter conversion, inter conversion of heat. Thermal energy को अगर मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर दिया जाए तो उस इंटर कन्वर्जन की स्टडी हम लोग जिस किसी भी ब्रांच के थ्रू करते हैं, जिस किसी भी थ्योरम के थ्रू करते हैं, that is called thermodynamic. Means thermodynamic science की एक ऐसी ब्रांच है जिसके अकॉर्डिंग हम लोग थर्मल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं और फिर हम लोग उसकी स्टडी कर सकते हैं। Means in a simple language we can write it, thermodynamic means inter conversion, thermodynamic means inter conversion of thermal energy, of thermal energy into mechanical energy, है ना बेटा। थर्मल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने के ब्रांच को, स्टडी को क्या बोला गया है? Thermodynamic. और इस Thermodynamic को हम लोग अपनी नेचुरल लाइफ में, डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा यूज करते हैं। कैसे? देखो, जितने भी एसी होते हैं, रेफ्रिजरेटर होते हैं या आपके ऑटोमोबाइल्स वगैरह हैं, वो सारे इसके प्रिंसिपल पे काम करते हैं। तो ये बहुत ही बेसिक पॉइंट है जिसको अकॉर्डिंग हम लोग अपनी लाइफ को ईजिली बना पाए। तो थर्मोडायनेमिक्स का सिंपल सा मतलब क्या हो गया बेटा? Thermodynamic का सिंपल सा मतलब हो गया थर्मल एनर्जी को किस में कन्वर्ट कर दिया जाए, थर्मल एनर्जी को किस में कन्वर्ट किया जाए बेटा? मैकेनिकल एनर्जी में। तो उस केस में हम लोग उसको बोलेंगे thermal energy, sorry thermodynamic mechanical energy. Means क्या हुआ, थर्मल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने के प्रोसीजर्स को हम लोग क्या बोलेंगे? Thermodynamic. और थर्मोडायनेमिक्स एसी, रेफ्रिजरेटर, ऑटोमोबाइल्स के प्रिंसिपल में यूज होता है। ठीक है, ये तो हो गया थर्मोडायनेमिक्स का इंट्रोडक्शन।
अब हम लोग बात करते हैं थर्मोडायनेमिक्स बेसिकली है क्या। तो एक चीज़ समझ लो बेटा, थर्मोडायनेमिक्स एक प्रैक्टिकल फिनोमेना है, है ना। अब केमिस्ट्री जो है वो दो तरीके की प्रोसीजर पर काम करती है, एक होता है ऑब्जर्वेशन और एक होता है प्रैक्टिकल। मीन्स ऑब्जर्वेशन आप लोग ऐसे समझ सकते हो कि ऑब्जर्वेशन का मतलब है हम लोग कोई प्रैक्टिकल करें फिर उसको ऑब्जर्व करते हैं, तो ज़रूरी थोड़ी है हम लोग एक दिमाग में आइडिया लाते हैं कि हम लोग ऐसा करेंगे तो कुछ इस तरीके का रिजल्ट आएगा, लेकिन ज़रूरी नहीं कि हमेशा रिजल्ट हम लोगों के फेवर में आए। तो बट प्रैक्टिकल कुछ डिफरेंट होता है, है ना, और प्रोसीजर्स के अकॉर्डिंग रिजल्ट कुछ डिफरेंट आता है। तो उस केस में हम लोग थर्मोडायनेमिक्स को कुछ डिफरेंट डिफरेंट नाम से भी जान सकते हैं। मीन्स हम लोग कह सकते हैं thermodynamic is a empirical science. Thermodynamic आपका क्या है? एम्पेरिकल साइंस है। थर्मोडायनेमिक आपका क्या है? एक एक्सपेरिमेंटल साइंस है। इसके अकॉर्डिंग थर्मोडायनेमिक्स को हम लोग फिनोलॉजिकल साइंस भी कह सकते हैं। मीन्स हम लोग इसको लिखेंगे thermodynamic is also known as, मैं इसको लिख लेता हूँ, thermodynamic is also known as empirical, experimental and phenomenological science. ठीक है बेटा, ये आपकी एक साइंस की ब्रांच है। तो अब इस तरीके से हम लोग थर्मोडायनेमिक्स को स्टडी करेंगे। अब बात आती है कि थर्मोडायनेमिक्स बेसिकली है क्या। तो अब एक चीज़ समझ लो, थर्मोडायनेमिक्स को हम लोग डिफरेंट डिफरेंट लॉज के थ्रू स्टडी करते हैं। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे there are four laws, there are four law, there are four law. यहाँ पर फोर लॉ है, कौन से कौन से? एक मैं यहाँ लिख देता हूँ, फर्स्ट आपका आएगा zeroth law of thermodynamic, zeroth law of thermodynamic, right. Next point आपका आएगा first law of thermodynamic, first law of thermodynamic. Next point बेटा आपका आएगा second law of thermodynamic, second law of thermodynamic. अब इसके बाद आपको आता है third law of thermodynamic, third law of thermodynamic. ठीक है बेटा, तो इस तरीके से हमें इन चार लॉ की स्टडी करना है। हाँ, और हम लोग इसी सीक्वेंस में चीज़ों को आगे कंटिन्यू करेंगे, लेकिन एक कंडीशंस आती है जिसको हम लोग बोलते हैं थर्मोकेमिस्ट्री। क्या बोलते हैं बोलते हैं बेटा? थर्मो, मैं यहाँ पर ऐसे करके लिख देता हूँ सो that आपको एक आइडिया लग जाए, है ना। यहाँ पर थर्मो chemistry. अब thermochemistry क्या होता है, है ना, Thermodynamics and thermochemistry इस पूरे चैप्टर का नाम है। तो मैं आपको एक सीक्वेंस बता रहा हूँ कि हम लोग इसी लॉज में, इसी सीक्वेंस में सारे लॉज को सो आई मीन स्टडी करेंगे, लेकिन zeroth law और फर्स्ट लॉ हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे, उसके बाद हम लोग thermochemistry को कंटिन्यू करेंगे, आफ्टर दैट हम लोग सेकेंड लॉ और थर्ड लॉ को स्टडी करेंगे। और यहाँ पर जो इस चैप्टर में सबसे ज़्यादा एक्सप्लेनेशन है वो किसका है बेटा, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स का। इसी के बाद हम लोग thermochemistry पढ़ेंगे, आफ्टर दैट सेकेंड लॉ और थर्ड लॉ पढ़ेंगे। और थर्ड लॉ तो बहुत ही छोटा है, बस एक जनरल इन्फॉर्मेशन के दौर पे है ना। तो सबसे पहले हम लोगों को zeroth law of thermodynamic पर वर्क करना है। तो देखो जरा, सबसे पहले हम लोग स्टडी करेंगे बेटा zeroth law of thermodynamic, zeroth law of thermodynamic. अगर हम लोग इस zeroth law of thermodynamics की बात करें तो आप लोगों को ये जो नाम है ये थोड़ा सा कंफ्यूज कर सकता है। अब नाम कंफ्यूज कर सकता है, इस बात का मतलब क्या है, देखो जरा, एक्चुअली क्या है, लॉज क्या होना चाहिए, फर्स्ट लॉ होना चाहिए, सेकंड लॉ होना चाहिए, थर्ड लॉ होना चाहिए, फोर्थ लॉ होना चाहिए, है ना। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर zeroth law है। अब zeroth law का मतलब क्या हुआ, एक्चुअली है क्या, फर्स्ट लॉ की डिस्कवरी हो चुकी थी, उसके बाद ये zeroth law आया। एक्चुअली zeroth law का प्रिंसिपल क्या कहता है, zeroth law का जो प्रिंसिपल है वो ऑब्वियसली है। ऑब्वियसली का मतलब ये हुआ कि बहुत ही जनरल है, बेसिक टाइम है, उन्होंने बोला ये होता ही होता है, उसको कोई लॉ बनाने की जरूरत नहीं है। लेकिन बाद में फर्स्ट लॉ के बाद जब इसको एक्सप्लेन किया गया तो देखा कि इसकी भी ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए इसका जो मेथड है, इसका जो एप्लीकेशन है, इसका जो प्रिंसिपल है वो बहुत नॉर्मल है, बहुत ऑब्वियसली मीन्स वो नेचुरली है, वैसा होता ही है। तो इसीलिए उसको एक लॉ के रूप में डिफाइन कर दिया गया और तभी उसका नाम क्या रख दिया गया, zeroth law of thermodynamic. तो हम लोग इसके नाम के अकॉर्डिंग याद ये रख सकते हैं कि zeroth law of thermodynamic का मतलब एक ऐसा प्रिंसिपल जो नेचुरली होता है। अब ये zeroth law क्या कहता है इसके बारे में हम लोगों को समझना है। तो देखो बेटा, मैं जरा रब कर लेता हूँ। अब हम लोगों को डिस्कस करना है बेटा zeroth law. क्या डिस्कस करना है, zeroth law of thermodynamic. मैंने ऐसे को लिख दिया zeroth law of thermodynamic. अब ये zeroth law of thermodynamic basically क्या कहता है, देखो इस लॉ के अकॉर्डिंग, इस लॉ के अकॉर्डिंग बताया गया कि अगर कोई भी एक बॉडी किसी दो डिफरेंट डिफरेंट बॉडी के साथ थर्मल इक्विलिब्रियम में है तो जो वो दोनों बॉडी होंगी वो ऑटोमेटिकली क्या होंगी, आपस में थर्मल इक्विलिब्रियम में होंगी। तो इस बात का मतलब क्या है, मैंने क्या बोला कि अगर दो बॉडी, सॉरी, अगर कोई एक बॉडी दो डिफरेंट डिफरेंट बॉडी के साथ थर्मल इक्विलिब्रियम में है तो जो अलग डिफरेंट बॉडी है वो भी आपस में थर्मल इक्विलिब्रियम में होंगी। ये बात अब इसलिए है ना। अब इस बात को समझने के लिए आप ऐसे समझ लो कि अगर हम लोग दो सब, तीन सब्सटेंस ले लेते हैं, अगर हम लोग कोई तीन सब्सटेंस ले लेते हैं और तीनों सब्सटेंस में मैंने क्या बोला, जो कोई ए सब्सटेंस है वो बी के साथ थर्मल इक्विलिब्रियम में है, यही केस कोई ए सब्सटेंस है वो सी के साथ थर्मल इक्विलिब्रियम में। इमेज करो जरा, इमेजिनरी फैक्टर्स बहुत फास्ट होना चाहिए। अगर कोई ए कंपोनेंट्स है वो ए कंपोनेंट्स बी के साथ थर्मल इक्विलिब्रियम में, सेम केस अगर वही ए कंपोनेंट सी के साथ भी थर्मल इक्विलिब्रियम में है तो उस केस में जो बी और सी होंगे वो ऑटोमेटिकली क्या होंगे, थर्मल इक्विलिब्रियम में होंगे। ऐसा zeroth law कहता है। तो अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट है ना, according to statement we can write it, it states that, इसके अकॉर्डिंग क्या बोला गया, if a body in thermal equilibrium, thermal equilibrium with another two bodies, with another two bodies, then क्या बोला गया, if a body in thermal equilibrium with another two body, अगर एक बॉडी दो अलग अलग बॉडी के साथ थर्मल इक्विलिब्रियम में है तो क्या होगा, these two bodies, two bodies, two bodies will be also in thermal equilibrium, right बेटा। क्या बोला गया कि अगर हमारे पास कोई एक बॉडी दो डिफरेंट डिफरेंट बॉडी के थर्मल इक्विलिब्रियम में है, इसका मतलब ये हुआ वो दोनों बॉडी आपस में क्या होंगी, थर्मल इक्विलिब्रियम होंगी। अब इस बात का मतलब समझ लो, मान लिया हमारे पास कोई एक ए बॉडी है और ये बॉडी बी बॉडी के साथ क्या है, एक थर्मल इक्विलिब्रियम में है। सेम केस जो बी बॉडी है, सॉरी जो ए बॉडी है वो किसी सी बॉडी के थर्मल इक्विलिब्रियम में है। तो अगर हम बी और सी की बात करें तो according to zeroth law of thermodynamic ये दोनों बॉडी भी आपस में क्या होंगी, थर्मल इक्विलिब्रियम में होंगी। अब इस बात का मतलब क्या है, थर्मल का मतलब यहाँ पर हीट से है, और ऑब्वियसली अगर हम लोग किसी भी दो कंपोनेंट्स को आपस में अरेंज करके रखते हैं, समझना ध्यान से, अगर हम लोग किसी भी दो कंपोनेंट्स को आपस में अरेंज करके रखते हैं और उनके टेम्परेचर अगर डिफरेंट है, आफ्टर सम टाइम हम देखेंगे कि दोनों के टेम्परेचर कैसे हो गए, बराबर हो गए, सिंपल सी बात है। इसी तरीके से अगर हम लोग उसी एक सब्सटेंस को किसी तीसरे कंपोनेंट के साथ अरेंज करके रखते हैं तो आफ्टर दैट क्या होगा, उन सभी कंपोनेंट्स का जो टेम्परेचर होगा वो फाइनल क्या होगा, बराबर हो जाएगा। तो इस केस में आप ऐसे समझ लो, हमने यहाँ पर मान लिया कि अगर कोई ए बॉडी है जिसका अपना कंपोनेंट टी ए है, जिसका अपना टेम्परेचर टी ए है, वो किसके बराबर है बेटा, टी वी के बराबर है, है ना। और वही केस अगर टी ए किसके बराबर है, टी सी के बराबर है, तो अब आपको ये याद रखना है कि टीबी और टीसी भी आपस में बराबर होंगे। मीन्स इस बात का मतलब ये हुआ कि अगर कोई दो बॉडी है और उन दोनों बॉडी का टेम्परेचर आपस में बराबर है तो तीसरी वाली बॉडी का भी टेम्परेचर आपस में क्या होगा, बराबर होगा। और ये बात हम लोग मैथमेटिकली बहुत अच्छे से समझ सकते हैं, लेकिन फिजिकल प्रॉपर्टी में कुछ चेंजिंग बदल जाती है। जैसे मान लो मैंने लिखा x इक्वल टू वाई, फिर मैंने लिखा x इक्वल टू जेड, तो obviously you know that y equal to z. ये मैथमेटिकल ऑपरेशंस के हिसाब से तो ये बात सही है, लेकिन जब आप लोग फिजिकल प्रॉपर्टीज़ की बात करोगे तो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में ज़रूरी नहीं है कि ये बात सही हो, कहीं कहीं पर चेंजिंग हो जाती है। जैसे आप लोगों ने ध्यान दिया होगा, हम लोग जब मोल कंसेप्ट की स्टडी कर रहे थे तो मोल कंसेप्ट में हम लोग किसी भी इक्वेशंस में दो कंपोनेंट्स के बीच में क्या निकालते हैं, कंसंट्रेशन फैक्टर निकालते हैं। तो अगर उनके एन फैक्टर बराबर हैं, समझना ध्यान से, अगर उनके एन फैक्टर बराबर है, अगर उनका इक्विवेलेंस मास आपस में बराबर है, सो दैट उन कंपोनेंट्स की कंसंट्रेशन क्या होगी बेटा, बराबर होगी। लेकिन ये डिपेंड किस पे करता है, उनके अपने एन फैक्टर्स के ऊपर, उनके अपने इक्विवेलेंट मास के ऊपर। सेम केस मैंने क्या बोला, फिजिकल क्वांटिटी में ये बात ज़रूरी है ऐसा हम लोग नहीं मान सकते। लेकिन हाँ, अगर x इक्वल टू वाई है और x इक्वल टू जेड है तो y equal to always z होगा अकॉर्डिंग टू मैथमेटिकल ऑपरेशन। तो ये बात सही है। तो zeroth law के अकॉर्डिंग क्या बोला गया कि अगर कोई ए बी सी तीन कंपोनेंट्स है और उनको हम लोग एक एडजस्टमेंट पर रखते हैं, तो अगर कोई दो बॉडी आपस में थर्मल इक्विलिब्रियम में है तो दूसरी और तीसरी बॉडी भी आपस में क्या होगी, थर्मल इक्विलिब्रियम में होगी। जैसे फिर से एक बार समझ लो, ए और बी आपस में थर्मल इक्विलिब्रियम में और ए और सी भी आपस में थर्मल इक्विलिब्रियम में है, तो बी और सी भी आपकी ऑलवेज क्या होंगी, थर्मल इक्विलिब्रियम में होंगी। ये आपका कहता है zeroth law of thermodynamic. अब इस थर्मल इक्विलिब्रियम का मतलब क्या है, जनरली आप सभी लोग जानते हैं थर्मल का मतलब क्या होता है, हीट। क्या होता है बेटा, हीट। और हीट को हम लोग टेम्परेचर से मेजर करते हैं। जैसे अगर हम लोग कहीं पर किसी भी सब्सटेंस का टेम्परेचर बढ़ाते जाएँ बढ़ाते जाएँ बढ़ाते जाएँ, तो सिंपल सी बात है, हम उसको आउटर से जितनी ज़्यादा हीट प्रोवाइड करेंगे उसका टेम्परेचर उतना ही बढ़ता चला जाएगा। तो हम लोग यहाँ पर जो हीट का थर्मल इक्विलिब्रियम का कंडीशन से स्टडी करते हैं वो हम लोग on the basis of temperature के बेस पर स्टडी करते हैं। किसके बेस पर स्टडी करते हैं बेटा, टेम्परेचर के बेस पर। तो इसको फटाफट नोट कर लो, मैं जब तक इसको रब कर देता हूँ। तो जैसे कि मैंने अभी आपको बोला कि हम लोग इस लॉ के अकॉर्डिंग टेम्परेचर पर स्टडी करते हैं, तो आप लोग समझ सकते हैं कि zeroth law किसको डिफाइन करता है, टेम्परेचर को। और अगर वो टेम्परेचर को डिफाइन करता है, इसका मतलब कि हम लोग किसी भी सब्सटेंस के बारे में ये बता सकते हैं कि वो कोल्डर है या हॉट है, आई मीन मीन्स वो गर्म है या ठंडा है। तो हम इस बात को ऐसे लिख लेंगे, थर्मोडायनेमिक्स, या ऐसे लिखेंगे zeroth law of thermodynamic, zeroth law of thermodynamic define about temperature.
zeroth law of thermodynamic किसी भी बॉडी के टेम्परेचर्स के बारे में डिफाइन करता है, है ना। इसका मतलब ये हुआ इट टेल्स अबाउट, ये किसके बारे में बताता है, it tells about body is hot और cold. It means, it means इसका मतलब क्या हुआ, it is degree of coldness and hotness. ठीक है बेटा, मीन्स किसी भी बॉडी का जो टेम्परेचर है वो क्या है, बॉडी आई मीन सब्सटेंस ठंडा है या गर्म है, इस बात को हम लोग टेम्परेचर के द्वारा डिफाइन कर सकते हैं, जिसके बारे में कौन बताता है, जिसके बारे में zeroth law of thermodynamic बताता है। और ये तो ऑब्वियसली है कि अगर हम लोग दो, एक बॉडी गर्म लेते हैं, एक बॉडी ठंडी लेते हैं और दोनों को आपस में अरेंज करके रख देते हैं, तो आफ्टर दैट क्या होगा, दोनों का टेम्परेचर सेम हो जाएगा, है ना। तो उस कंडीशंस को कौन बताता है, zeroth law of thermodynamic. तो ये एप्लीकेशन एक्चुअली फर्स्ट लॉ के बाद में आया, इसलिए इसका नाम zeroth law रख दिया गया, क्योंकि ये बहुत नेचुरल फिनोमेना था और लोग ये समझ रहे थे कि इस लॉ को एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। लेकिन फिर भी देखा गया कि हर जगह वो लॉ अप्लाई हो रहा है और ये ऑब्वियसली, अ, इस चीज़ पर सारी प्रॉपर्टी मर्ज कर रहे हैं, इसकी वजह से इसको एक लॉ के रूप में डिफाइन कर दिया और उसका नाम क्या रख दिया है, zeroth law. तो अभी हमारी बात यहाँ खत्म नहीं हुई, अभी हम लोग इसको फिर से कंटिन्यू आगे करेंगे। आप लोग फटाफट इसको स्क्रीनशॉट ले लो। चलो बेटा, तो अब हम लोगों को बात करनी है टेम्परेचर की, है ना। मीन्स हमने क्या बोला, ये किसको डिफाइन करता है zeroth law, zeroth law आपके टेम्परेचर को डिफाइन करता है। तो अगर zeroth law टेम्परेचर को डिफाइन करता है, इसका मतलब क्या हुआ, zeroth law के अकॉर्डिंग, है ना, zeroth law के अकॉर्डिंग टेम्परेचर्स को हमें मेजर करना है। तो हम लोग लिखेंगे टेम्परेचर इज मेजर्ड इन। अब टेम्परेचर किसमें किसमें मेजर किया जा सकता है, डिग्री सेल्सियस में, फॉरेनहाइट में और केल्विन में। तो इस तरीके से हम लोग किसी भी सब्सटेंस को कैलकुलेट कर सकते हैं, उसका टेम्परेचर बता सकते हैं। अब हाँ, इनका आपस में रिलेशन पता होना चाहिए। तो एक चीज़ समझ लो, जब भी हम लोग सेल्सियस को कन्वर्ट करते हैं तो C upon five equal to F minus thirty two upon nine, इस फॉर्मूले के द्वारा हम लोग किसी भी सब्सटेंस का डिग्री बता सकते हैं। डिग्री मतलब temperature. Next, K equal to C plus two seventy three. तो इन दोनों ही फॉर्मूले से हम किसी भी टेम्परेचर्स को एक यूनिट से दूसरे यूनिट में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये आपका क्या है बेटा, zeroth law of thermodynamic. अब एक चीज़ और समझ लो, किसी भी सब्सटेंस को जब हम लोग हीट देते हैं, किसी भी सब्सटेंस को जब हम लोग हीट देते हैं, मीन्स आउटर से एनर्जी देते हैं, तो उसका टेम्परेचर बढ़ता चला जाता है। तो बेसिकली वो जो टेम्परेचर है जिसका मेजरमेंट हम लोग करते हैं, जिसकी वजह से सब्सटेंस गर्म है या ठंडा है, ये हमें पता लग जाता है वो किसके बेस, किस पर बेस है, है ना, वो किसकी वजह से हो रहा है। तो वो हो रहा है आउटर से एनर्जी की वजह से, मीन्स हीट की वजह से। अगर कोई, जैसे मान लीजिए मार्कर है, अगर ये आयरन की रॉड हम मान के चलें, इसको अगर हमने हीट कर दिया तो क्या होगा, क्या ये ब्लास्ट हो जाएगा? नहीं। क्या इसका कलर चेंज हो जाएगा? नहीं, कुछ नहीं होगा, लेकिन इसका टेम्परेचर बदल जाएगा, है ना। तो इनिशियल और फाइनल के केस पर हम लोग टेम्परेचर के बारे में बता सकते हैं। तो वो बेसिकली क्या है, वो बेसिकली हीट है। जैसे जैसे हम लोग हीट प्रोवाइड करा देंगे वैसे वैसे उसका टेम्परेचर बदल जाएगा। तो कुल मिला के ये जो zeroth law of thermodynamic है वो टेम्परेचर को डिफाइन जरूर करता है, लेकिन वो बदलता रहता है। किसके अकॉर्डिंग बदलता रहता है? वो in the presence of heat के बेस पर बदलता रहता है। तो इन्हीं सारी बातों को ध्यान में रखते हुए अब हम लोगों को क्या पढ़ना है, हीट। हालांकि हीट के बारे में मैं एक्सप्लेन पिछले लेक्चर में भी कर चुका हूँ, लेकिन यहाँ पर हम लोग zeroth law को आगे कंटिन्यू कर रहे हैं, तो हमें zeroth law में हीट की बहुत जरूरत पड़ने वाली है। ठीक है बेटा, तो देखो जरा मैं इन सारी चीज़ों को रब कर देता हूँ और फिर हम लोग हीट की बात करते हैं। देखो बेटा, अब हम लोगों को हीट के बारे में पढ़ना है। किसके बारे में पढ़ना है? हीट के बारे में। और हीट को हम लोग डेल्टा क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, है ना। डेल्टा क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं क्योंकि क्यू तो हीट होता है, डेल्टा का मतलब होता है चेंज। इस हम जनरली हीट को चेंज इन हीट के रिस्पेक्ट पे पढ़ते हैं। तो देखो जरा, हम लोग जानते हैं कि हीट क्या होता है। हीट का मतलब है किसी भी टेम्परेचर का, किसी भी एनर्जी का एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफर हो जाना, that is called heat. Means हम लोग ऐसा लिखेंगे, हीट को कैसे डिफाइन करेंगे, क्या लिखा है, हीट आपका एक एनर्जी का फॉर्म है। तो हम लोग लिखेंगे heat is a form of energy, form of energy. Heat आपका एनर्जी का एक फॉर्म है विच ट्रांसफर, है ना, जो कि ट्रांसफर हो सकता है, which transfer between two body, two bodies due to different temperature, different temperature. ठीक है बेटा, क्या बोला गया, हीट आपका एक एनर्जी का फॉर्म है जो दो बॉडी के बीच में ट्रांसफर हो जाता है, जिसको हम लोग टेम्परेचर्स के द्वारा बता सकते हैं। मीन्स अगर कोई एक सब्सटेंस है, उसका टेम्परेचर पहले कुछ और था, हमने आउटर से उसको एनर्जी दे दी, अब उसका टेम्परेचर क्या हो गया, बदल गया। तो उसी डिफरेंस की वजह से हम उस हीट के बारे में बता सकते हैं। मीन्स जनरली हीट क्या है, हीट आपका एक एनर्जी का ही फॉर्म। ठीक है बेटा, तो इस बात को आप समझ लो। दूसरी चीज़, हम लोग इसको डेल्टा क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं बिकॉज ये चेंज इन टेम्परेचर्स की बात कर रहे हैं। चेंज इन टेम्परेचर्स में हम लोग किसकी वजह से स्टडी कर पाते हैं, हीट की वजह से, so that we can write it delta Q. इसी तरीके से अगर हम लोग इसके यूनिट की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, यूनिट की, तो इसका यूनिट क्या होगा बेटा, जूल पर केल्विन, या हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं जूल पर डिग्री सेल्सियस। तो ये आपको ये मेजरमेंट करने का तरीका है। हाँ, अब देखो जरा इसी स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग बोला गया है it observe that Delta Q directly proportional to delta T. Delta Q directly proportional है डेल्टा टी के, मतलब जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता चला जाएगा वैसे वैसे उसकी हीट चेंज होती चली जाएगी। इसका मतलब क्या हुआ, जैसे जैसे हम लोग आउटर से एनर्जी प्रोवाइड कराते जाएंगे टेम्परेचर चेंज हो जाएगा, तो उसी को क्या बोला गया, delta Q is directly proportional to delta T. दूसरा फैक्टर क्या बोला गया है, delta Q is directly proportional to M. अब ये delta Q is directly proportional M का मतलब क्या है, देखो जरा, जैसे जैसे किसी भी सब्सटेंस का मास बढ़ता चला जाएगा, समझना, जैसे जैसे किसी भी सब्सटेंस का मास बढ़ता चला जाएगा उसको उतनी ही ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ, मान लो आपके पास एक गिलास पानी है और एक बाल्टी पानी है, है ना, एक गिलास पानी और एक बाल्टी पानी है, हमने दोनों को टेम्परेचर बढ़ाना है और दोनों का सेम टेम्परेचर लाना है। तो सिंपल सी बात है, दोनों मटेरियल का, आई मीन एक गिलास पानी का और एक बकेट पानी का, दोनों का टेम्परेचर अगर हमें सेम लाना होगा तो जो कम अमाउंट का मटेरियल है उसमें कम हीट देनी पड़ेगी, जो ज़्यादा अमाउंट का है उसको कम ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी। मीन्स एक बाल्टी पानी को ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी एज कंपेयर टू एक गिलास पानी के। तो कहने का मतलब क्या हुआ, जिसका मास ज़्यादा उसका प्रोवाइडिंग एनर्जी भी ज़्यादा। सो that हम लोग लिख सकते हैं delta Q is directly proportional to M. तो अब यहाँ पर दो कंडीशन बन गई, कंडीशन नंबर फर्स्ट और कंडीशन नंबर सेकेंड। अगर हम इन दोनों कंडीशंस को कंबाइन कर दें from equation first and second, means combining both equation, finally you can write delta Q equal to, या delta Q is directly proportional to M delta T, ये आया। अगर इस प्रोपोर्शनलिटी फैक्टर को हटा देते हैं तो यहाँ पर बन जाता है delta Q equal to S M delta T, और इसी को हम इस सीक्वेंस में भी लिखते हैं delta Q equal to M S delta T. ठीक है बेटा, अब आपको यहाँ पर याद क्या रखना है, यहाँ पर जो एस है वो आपका स्पेसिफिक हीट है। क्या है, specific heat capacity, specific heat capacity. अभी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी क्या होता है, देखो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का मतलब क्या है, थोड़ी देर के लिए स्पेसिफिक हटा दो तो हीट कैपेसिटी का मतलब क्या है। हीट कैपेसिटी का मतलब है कि किसी भी सब्सटेंस का, समझना ध्यान से, किसी भी सब्सटेंस का टेम्परेचर एक डिग्री बढ़ाने में कितनी एनर्जी प्रोवाइड की गई, that is called heat capacity. Means in a simple language you can say that the amount of energy required to raise the temperature by one degree of a substance is called heat capacity. But यहाँ पर हीट कैपेसिटी की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर किसकी बात कर रहे हैं, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। और जब भी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी की बात आती है तो आप समझ लो कि अमाउंट स्पेसिफाइड हो जाता है। अब अमाउंट स्पेसिफाइड मतलब मतलब फिक्स कंपाउंड्स। जैसे सपोज हमने कोई मटेरियल लिया वो एक ग्राम लिया, हमने कोई मटेरियल लिया वो एक किलोग्राम लिया, हमने कोई मटेरियल लिया वो दस किलोग्राम लिया, मतलब फिक्स कर दिया, है ना। तो कहने का मतलब क्या है, किसी भी सब्सटेंस का, कितने सब्सटेंस का, एक ग्राम सब्सटेंस का, एक ग्राम सब्सटेंस का टेम्परेचर एक डिग्री बढ़ाना है तो उस टाइम जितनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी, सो दैट स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, और हम लोग इसको टेक्निकल लैंग्वेज में लिख सकते हैं the amount of energy required to increase the temperature of one gram substance by one degree.
is called specific heat capacity. तो आप लोग भूल जाएंगे, सो दैट मैं लिख लेता हूँ, इसको मैं लिख देता हूँ। तो इसको टेक्निकल लैंग्वेज में कैसे लिखेंगे, देखो जरा, the amount of energy, the amount of energy required to increase the temperature, to increase the temperature of one unit mass, one unit mass by 1 degree Celsius is called specific heat capacity, specific heat capacity. क्या बोला गया, किसी भी एक ग्राम सब्सटेंस का टेम्परेचर अगर एक डिग्री बढ़ाना हो तो उस टाइम जितनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी that is called specific heat capacity. तो अब हम लोग जरा इस चीज़ को कैसे मैथमेटिकल ऑपरेशन में अप्लाई करेंगे वो देख लो। देखो जरा स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कैसे काम कर रहा है वो हम लोगों को समझना है। हाँ, तो देखो बेटा, हम सभी लोग जानते हैं, we know that, we know that delta Q equal M S delta T. हमने क्या मान लिया, if M equal to 1 gram, यहाँ पर मान लिया कि एम इक्वल टू कितना है, 1 ग्राम है। तो उस केस में एस इक्वल टू क्या हो जाएगा, एस इक्वल टू हो जाएगा delta Q upon delta T. तो अगर ध्यान से देखा जाए ये जो एस है वो डेल्टा टी के इन्वर्सली है और डेल्टा क्यू के डायरेक्टली है, है ना। तो आपको इस फॉर्मूले से ये बात समझ लेनी है कि जैसे जैसे हम लोग किसी भी सब्सटेंस का टेम्परेचर या किसी भी सब्सटेंस को हम लोग जितनी ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड करेंगे उसका टेम्परेचर उतना ही ज़्यादा बढ़ता चला जाएगा। सो that अगर हम लोग इसके स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी की बात करते हैं जो कि डिपेंड करता है उसके अपने मास पे, ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग इसके बारे में डिफाइन कर सकते हैं। अब अगर हम लोग इसके यूनिट की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, यूनिट की, तो क्या बनेगा बेटा, जूल पर केल्विन इंटू ग्राम, या आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो joule kelvin inverse gram inverse. तो इस तरीके से हम इसको निकाल सकते हैं। जेई ने इसी पर बेस होके एक क्वेश्चन भी पूछा है। देखो जरा क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन में है specific heat capacity, specific heat capacity of a substance, of a substance represent. सबसे पहले फर्स्ट ऑप्शन में क्या बोला गया, heat conducting power, Next point it heat absorbing power. Next है हीट कंजप्शन पावर और हीट आपका डिसिपिटेशन, हीट हीट डिसिपिटेशन पावर। ठीक है बेटा, तो देखो जरा इसको सॉल्व कैसे करेंगे। क्या लिखा है, स्पेसिफिक हीट किसी भी सब्सटेंस की किस पर रिप्रेजेंट करती है। तो जैसे मैंने अभी आपको समझाया, किसी भी सब्सटेंस को जैसे जैसे हम लोग एनर्जी देते चले जाएंगे वो बात डिपेंड करेगी उसके अमाउंट्स के ऊपर, है ना। तो जरा यहाँ पर देखो, हम लोगों ने क्या लिखा, S is equal to delta Q upon delta T. तो कोई भी सब्सटेंस जितना ज़्यादा एनर्जी को अपने में एब्जॉर्ब करेगा, है ना, जितना ज़्यादा एनर्जी को अपने में क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा, उस केस में उसका हीट किस पर डिपेंडेबल होगा, उसका हीट कैपेसिटी उस पर, उसके एब्जॉर्प्शन पर डिपेंडेबल होगा। मीन्स अगर कोई आ, कम मटेरियल का सब्सटेंस है तो उसमें हमें कम एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ेगी, अगर कोई ज़्यादा अमाउंट मटेरियल है तो हमें उसमें ज़्यादा एनर्जी इन्वाइट कर, इन्वॉल्व करनी पड़ेगी। इसका मतलब क्या हुआ, जो भी आपका कंपोनेंट्स है उसकी जो हीट कैपेसिटी है वो किस पर डिपेंडेबल है, उस सब्सटेंस के द्वारा एनर्जी के एब्जॉर्प्शन पावर पर। तो इसका मतलब ये हुआ हमारे पास इसका आंसर क्या होना चाहिए, heat capacity of a substance represent heat absorbing power. Means किसी भी सब्सटेंस के द्वारा जितनी ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम की जाएगी उसी के ऊपर डिपेंड करेगा उसका heat capacity. That is called specific heat capacity on the basis of fixed mass. ठीक है बेटा, तो ये आपका एक जेई के द्वारा पूछा हुआ क्वेश्चन है, इस बात को याद रखना। तो कहने का मतलब है ये सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। तो चलिए बेटा एक एप्लीकेशन और डिस्कस कर लेते हैं, है ना। देखो अब एप्लीकेशन क्या है, हम सभी लोग जानते हैं कि Q इक्वल टू क्या होता है, M S delta T. Means heat equal to क्या हो जाएगा, M S डेल्टा T. हम लोग जानते हैं, क्या जानते हैं, we know that, we know that delta Q equal क्या होता है बेटा, एम एस डेल्टा टी। ये एम यहाँ पर क्या है, मास है। हमने क्या करना है, इसको मोल्स में कन्वर्ट करना है। तो कैसे करेंगे, देखो जरा, हम लोग क्या करेंगे, delta Q equal to M S जो डेल्टा टी था इसमें मोलर मास का हम लोगों ने मल्टीप्लाई कर दिया और मोलर मास का हम लोगों ने डिवाइड कर दिया। ठीक है, तो देखो जरा, जब हम लोग मोलर मास का मल्टीप्लाई कर देंगे और मोलर मास का डिवाइड कर देंगे तो अब यहाँ पर डेल्टा क्यू इक्वल टू क्या बनेगा, मास अपॉन मोलर मास। क्या हो जाएगा बेटा, N, N S delta T into क्या हो जाएगा, मोलर मास। तो एक चीज़ आप याद रखो, यहाँ पर एस और मोलर मास इन दोनों को हम लोग लिख लेंगे delta Q equal to N C delta T. Means finally अब डेल्टा क्यू के दो फॉर्मूले हो गए। Here delta Q equal to क्या होगा, एम एस डेल्टा टी, पहला point equal to N C delta T. तो इस तरीके से हम लोग डिस्कशन कर सकते हैं। अब यहाँ पर एस क्या है, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, और सी क्या है, हीट कैपेसिटी। तो यहाँ पर अब हम लोगों को एक चीज़ और रखनी है, क्या, अगर हम मान लेते हैं कि दोनों कंडीशंस पर टेम्परेचर टी वन टी टू है, है ना, हमने यहाँ पर मान लिया at T one and T two. तो जब हम डेल्टा टी को चेंज करेंगे तो क्या बनेगा बेटा, इंटीग्रेशन ऑफ टी वन से टी टू, दोनों एप्लीकेशन में अप्लाई कर देंगे, M S delta T equal to integration of T one T two और यहाँ पर लिख लेंगे एन सी डेल्टा टी, ठीक है। फाइनली हम लोग जानते हैं कि अगर दोनों के टेम्परेचर बराबर है और with respect to delta T निकालेंगे तो एम एस इक्वल टू क्या आ जाएगा, एन सी आ जाएगा। क्या आ जाएगा बेटा, N S equal to N C. और हम लोग जानते हैं M into S, M into S किसके बराबर होता है, एंथैल्पी के बराबर होता है, मीन्स हीट के बराबर होता है। तो हम लोग जानते हैं एम एस इक्वल टू क्या आया, एन एच एन सी आया, तो ये किसके बराबर हो जाएगा, ये आपका एच के बराबर हो जाएगा। एच का मतलब हीट कैपेसिटी के बराबर हो जाएगा। तो उस केस में हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं, नाउ हम लोग जानते हैं डेल्टा क्यू इक्वल क्या होता है, M S delta T. Finally M S किसके बराबर दिखाया गया, एच के बराबर। तो आप लोग लिख सकते हो delta Q equal to H into delta T. उस फेज में अगर हम लोग डेल्टा टी निकालना चाहें तो यहाँ पर जो डेल्टा टी का वैल्यू है, डेल्टा टी का वैल्यू है वो कितने के बराबर हो जाएगा बेटा, डेल्टा क्यू अपॉन एच के। तो हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं क्या, delta T upon delta Q equal to one upon H. For simplicity one upon H equal to आप लोग लिख सकते हो delta T upon delta Q. तो ये आपका एक हीट और टेम्परेचर के बीच में एक नया एप्लीकेशन आया और इसके बेस पर हम लोग स्लोप भी निकाल सकते हैं। क्या निकाल सकते हैं बेटा, स्लोप। तो देखो जरा स्लोप कैसे निकालेंगे। तो यहाँ पर देखो जरा कैसे सॉल्व करेंगे चीज़ों को। ये आपका जो one upon H equal to delta T upon delta Q आया, ये आपका क्या है, स्लोप है। किसका, टी क्यू डायग्राम का। हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं स्लोप ऑफ टी क्यू, ये आपके टी क्यू डायग्राम का स्लोप है। तो देखो जरा, हमने मान लिया कि यहाँ पर हमने एक टी और क्यू दो कंडीशन ली, दो फैक्टर लिए टी और क्यू।
और यहाँ पर कोई एक एंगल मान लिया जो कि 60 डिग्री पर काम करता है, ये लो, ठीक है। तो एक चीज़ समझ लो, जो स्लोप ऑफ टी क्यू है, ये स्लोप ऑफ टी क्यू को हम लोग हीटिंग कर्व भी कहते हैं। क्या कहते हैं? हीटिंग कर्व, ठीक है। तो ये इसका ग्राफ हो गया। तो इस तरीके से हम लोग इसके बारे में डिस्कस कर सकते हैं। अब पॉइंट्स आता है, एक क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं इस पर बेस होके। इस ग्राफ पर बेस होके एक छोटा सा क्वेश्चन है, क्या? For a substance, for a substance A, ये आपका ए है, क्या लिखा है? T Q diagram, T Q diagram is a straight line, straight line with slope, with slope 60 degree. Find the, find the value of specific heat capacity, specific heat capacity if m equal to 2 gram, means mass कितना दे दिया? 2 ग्राम। तो अब हम लोग जब इसको सॉल्व करेंगे तो देखो जरा क्या होगा। तो बेटा हम लोग जानते हैं, क्या लिखोगे, हम लोग जानते हैं we know that 1 upon H equal to क्या होता है, T Q slope, T Q slope. इसका मतलब क्या हो जाएगा, 1 upon H equal to T Q slope का मतलब कितना हो जाएगा, टेन, एंगल कितना दिया है 60 डिग्री, तो टेन सिक्सटी डिग्री का मतलब क्या हो जाएगा, 1 upon H equal to root of 3। अब एच का मतलब क्या है, कौन से कंपोनेंट के लिए बात चल रही है, ए कंपोनेंट के लिए, सो दैट आप यहाँ पर ए लिख सकते हो, मीन्स एम ए दिया हुआ है, है ना। तो आपका एच ए हो गया, एच ए हो गया। अब हम लोग जानते हैं क्या, if H A equal to क्या हो जाएगा बेटा, M A into S A. Finally आप लिखोगे now 1 upon M A into S A equal to root of 3। अब यहाँ पर एम का वैल्यू दिया हुआ है कितना, 2, तो हम लिखेंगे 1 upon 2 into S A equal to root of 3। तो अब आप इसको किस तरीके से सॉल्व करोगे, अब आपका आएगा 1 upon S A equal 2 into root 3। Finally S A equal to कितना जाएगा आपका, 1 अपॉन 2 रूट 3, ठीक है बेटा। तो ये आपका क्या आ गया, ये आपका आ गया स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हो। और अगर यूनिट की बात करेंगे तो क्या आएगा, कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेल्सियस। तो इस तरीके से हम लोग इस क्वेश्चन का, अ, स्पेसिफिक हीट ऑफ कैपेसिटी भी निकाल देंगे, जो कि टी क्यू ग्राफ पर डिपेंडेबल है। तो आपको ये याद रखना है कि जो आपका 1 अपॉन एच है वो किसके बराबर है, स्लोप ऑफ टी क्यू के। टी मतलब टेम्परेचर, क्यू मतलब हीट, इसीलिए इसको हम लोग हीटिंग कर्व भी कहते हैं। तो ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है बेटा। चलो तो उम्मीद है यहाँ तक समझ आ गया होगा। अभी ये टॉपिक खत्म नहीं हुआ है, इसके बाद हम लोगों को इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर पढ़ना है, उसके बाद जब हम लोग इफेक्ट देखेंगे तब ये zeroth law जाके फिनिश होगा, ठीक है। तो उम्मीद है आज के लेक्चर में सब समझ आ गया होगा। बाकी मिलते हैं अगले लेक्चर में। ओके बेटा, बाय, टेक केयर।